ऐसे जब 20 साल पहले मैं कछड़ा हुआ था ऐसे किसी ओफिस में जाके तो मुझसे पूछा गया था कि किया है किसी डिरेक्टर के एसिस्टेंट ने पूछा था क्या है तो कि मेंतगा आक्टर हैΝाए आप दिखने सो तो लगते नहीं हो आक्टर हो तो क्या होता था कि इंडिस्टिय में हमेशा ये चलन था कि एक्टर हीरो जो होता वो छे फुटका होता और गोरा होता है और लंबा चौड़ा बल्ले शल्ले होते हैं मनला हम तो बस ऐसे ही चले गए था ऐसा समझता था वो और शिप्रम ये आपको यकिन दिलाना चाहता हूँ इस चीज़ का कि मेरे खुद के रिष्टेदारों ने भी जब मैंने उनसे इच्छा जाहरी की कि मैं आक्टर बनना चाहता हूँ तो उन्होंने भी मुझे डी मॉरलाइज किया कि पहले शकल तो देख ले अपनी कि पाँच फूट का छोटा पतला दूबलसा आदमी काला कलूटा मुझे खुद को पता नहीं था कि इंडिस्टी में मेरा क्या हाल होगा बट एक जिद थी एक जिद थी और हजारों लाखों मलब सालों साल से इंडिस्टी में सिर्फ यही चलन था कि एक्टर तो हीरो तो जो है ऐसा होता है लेकिन सब और सिचुएशन के बावजूद भी गाए लेकिन एक चीज मेरे दिमाग में थी कि जो सब कर रहे हैं वो नहीं करना है तो अलग क्या करूँ अलग क्या होना चाहिए उसके लिए ट्रेनिंग की ज़रूरत थी जो मैंने नेशनल स्कूल ओफ ड्रामा में आके ट्रेनिंग ली तीन साल मैंने अक्टिंग की पढ़ाई की वहाँ पे और अपनी एक क्राफ्ट के बारे में समझा के अगर मैं लोगों को इंप्रेस करना चाहता हूँ उसके लिए एजुकेशन की बहुत ज़रूरत है या जो भी आप काम कर रहे हूँ उसमें क्राफ्ट उसका एक्सपर्ट होना बहुत ज़रूरी होता है ऐसे ही हवा में नहीं के जैसा पहले होता था आरे यार तो तो बहुत खुबसूरत दिखता है फिल्मों में जाके काम करना शुरू कर दे ऐसा नहीं किसी चीज को बारी किसे जानना उसके लिए ट्रेनिंग की एक्सपर्ट की एक्सपिरियन्स की ज़रूरत होती है तो मैंने ट्रेनिंग ली नेशनल स्कूल उफ ड्रामा से और 2000 में मैं पहुंच के मुंबई मुंबई पहुंचने के बाद जब हम किसी ओफिस में जाते थे इससे पहले चलन नहीं था बिल्कुल भी हम लोग गए जैसे मैंने बताया क्या ओफिस में खड़ोगे भाई हम एक्टर हैं काम दोगे क्या तो बहुत पहले हुलिया तो देख अपना तू तो यह हर बार सुनने के लिए मिलता था और बात भी सही थी क्योंकि उससे पहले कभी कोई आपने देखा नहीं होगा कोई इतना बड़ा कोई इतनी सी प्रेसिनलिटी का पांच वोट शेंज का अदमी पतला दूबला सा मरियल सा कि कभी यह इस तरह के लोग आक्टर भी बन सकते हैं हीरो भी बन सकते हैं स्टार भी बन सकते हैं ऐसा चलन था ही नहीं मैं confident था because of my training मैंने training ली थी और अपनी craft के बारे में बहुत अच्छे से जानता था मैं और इस चीज़ का सिर्फ confidence था मुझे कि आज नहीं तो कल कल नहीं तो परसो या 10 साल या 20 साल या 30 साल 30 साल के बाद number ज़रूर आएगा मेरा मैंने मैंने कभी भी अपने को target नहीं किया target नहीं दिया मैंने कि अगर दो साल try करके देखता हूं उसमें अगर हो गया तो ठीक है वरना कोई दूसरा field अपना लूँगा ऐसा कभी नहीं जिस चीज़ का passion होता है जजबा होता है अगर आप दिल से चाहलो ना तो पूरी दुनिया जुग जाती है उसके उपर उसको पूरा करने के लिए पूरी काइनात एक हो जाती है कि इस आदमी की जिद के आगे जुकना पड़ेगा और पूरी दुनिया जुकती है आपकी जिद के आगे लेकिन आपको जिद्धी होना पड़ता है आपको बहुत सारे sacrifice भी करने पड़ते हैं क्यूंकि ये आपने चाहा है परिक्षा देनी पड़ती है आपको जितना बड़ा इमतहान होगा उतनी बड़ी परिक्षा भी देनी पड़ेगी आसान काम नहीं है छोटे छोटे टार्गेट बनाएंगे तो छोटों में निप्टारा हो जाएगा हमेशा अपने आपको टार्गेट बड़ा दो तो उसके लिए उसके लिए हमेशा अपने आपको अनकमफर्ट जोन में डालो कि जो पॉसिमिल जो इमपॉसिबल है उसको पॉसिविल करने की शिदत पैशन आपके अंदर होना चाही वह हो जाता है आज जो दुनिया में इतने सारे इक्सपर्यमेंट हुए हैं ये सिफ इसी बिना पे हुए हैं पागलपन के जरीए भी हुए हैं ये सारे एक्सपरिमेंट एक मैंने कहीं सुना था कि कि जब आप एक्सपरिमेंट करते हैं तो फैलियर भी होते हैं कई बार फैलियर होते हैं कोई एक एक्सपरिमेंट करने के लिए कोई एक चीज करने के लिए बहुत बार हमने भी जहला आया बहुत बार failure हुए हैं हम लोग लेकिन at least हमें इतने सारे failure होने से इतने तरीके पता चले कि इन तरीकों से success नहीं मिल सकती for example Edison ने जब bulb का विश्कार किया तो सो बार experiment किये अपनी जिंदिगी में सो बार experiment करने के बाद जब उसको पता चला कि अरे formula था ये था bulb बनाने का तो at least उसको ये उसके साथ साथ उसको ये भी पता चला कि सो जो तरीके हैं सो तरीकों से bulb नहीं बनता ये भी पता चला उन failures में उसको जब हम लोग मुंबई आए तो हमें मालूम था हमारे पास personality नहीं है हमारे पास back नहीं है ये हमारे नहीं हमी है तो हमें क्या करना चाहिए इसलिए लोगों के बीच में घुसे रहते थे आम लोगों के बीच में घुसे रहते थे उनका experience सुनते थे उनको observe करते थे तो I think मेरे पास 15 साल तक 10 साल 10-12 साल तक कोई काम नहीं था जैसे आपने बताया कि बहुत ही 10-10 सेकंड के रोल करके घर में आके बढ़ जा तक पूरे साल के खाली बैटे रहते थे हम लोग लेकिन एक चीज थी के लोगों के बीच में रहते थे लोगों के बीच में रहने से ये एहसास हो आमें के तरह तरह के लोग हैं लेकिन हमारी इंडिस्टिय में सिर्फ एकी तरह की एक्टिंग होती है हजारों करोडों लोग हैं इस दुनिया में लेकिन एक्टिंग सिर्फ एकी तरी के से होती है हमारे है तो मुझे लगा यार मैं तो ट्रेंड भी हूँ मुझसे अपनी आर्ट भी आती है और हजारों लोगों को मैं अब्जर्ब भी कर रहा हूँ तो यह तो सबसे अच्छा सूत रहे हैं इस से तो मैं बहुत कुछ कर जाओंगा तो जब यह सूत पता चला मुझे के अब मैं यह जो हजारों लोगों को मैंने अब्जर्ब किया है अब जब भी मुझे कोई रोल मिलेगा उनी में से वो एक इनसान होगा उसी में वो ठाकरे बाड़ा साथ ठाकरे होगा उसी में मंटो होगा उसी में गणेश गायतुन्डे होगा उसी में फैजल खान होगा उसी में माजूमदार साथ होगे तो इस तरह के ये कब हुआ जब मैंने लोगों, हमने लोगों को अब्जर्व करना शुरू किया, लोगों के बीच में रहे, मैं 15 साल के बाद जो मेरी लाइफ थी, जिसमें खाने तक को नहीं मिलता था, आप fortunate अपने आपको समझने लगा था, कि thank God, कि मुझे ऐसे ऐसे लोग होता है आपके पास, वो एक चांस होता है आपके पास, कि कैसे उस, उसमें आप अपना observation, experience, जब आपको काम मिलेगा, वो उसमें लगाएंगे आप, तो मेरी लाइफ बहुत ही, आज जब मैं सोचता हूँ कि यार ये तो बहुत ही अच्छा हुआ तो जो पंदरा, दस, बार अच्छा मिलता है तो आदमी इसलिए कनेक्ट करता है उनसे, कि उनको लगता है कि यार ये तो मेरे पोडोस काई, आसपास काई ये बंदा है, मैंने देखे हैं इस तरह के लोग, I think यही हमारी सबसे बड़ी जीत है, as an actor. अपकोस स्टेगल में बहुत सारी चीज़े सैक्रिफाइस करनी पड़ती है, क्योंकि खुझली आपको हुई है, आप ही को मिटानी पड़ेगी, ये नो, आप जो आप हैं वो आपने बनना चाहा था, और अगर disappointment आ रहे हैं, तो आप तो complain भी नहीं कर सकते, क्योंकि आप ही ने चाहा था ये बनना. तो बस यही था कि 10-12 साल तक मैंने सोचा था, 10-12 साल जब स्ट्रगल हो गए तो मेरे बहुत जादा वो भी हुआ, क्यार छोड़के चले जाते हैं, कुछ काम मिलनी रहा है, क्या हो रहा है, कुछ पता नहीं, I don't know, मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा. फिर यह होता था कि नहीं, मेरी मदर जो है न, एक लेटर लिखती थी मुझे हमेशा, तब मोबाल लुबाई नहीं आये थे, पेजर आये थे, तो पेजर यहाँ पे लगा के चलते थे हम लोग. जब उनको मालूम हो जाता था कि बंदा जो है न, थोड़ा सा फ्रस्टिशन में है, डिप्रेशन में है, क्योंकि काम नहीं मिल रहा, तो मेरी मदर मुझे एक लेटर लिखती थी, लिखने के बाद एक लास्ट में लिखती थी, बारा साल में कच्रे के दिन भी बदलते हैं, तो तो इंसान है, तो तेरा दिन भी बदलेगा, तो उन सब चीजों को देखके, कोई एक शेर, कोई एक कोटेशन, कोई इस तरह की जो मोटिवेशन, मोटिवेट करती हैं, जो लाइन्स आपको, उनका रहना, उन पर बिलीव करना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि वही आपको संबल देती हैं, मजबूती देती हैं, ताकत देती हैं, और मैं जिस गाउं साय था, डिस्टिक मुझभ फरनेगर के छोटा सा गाउं था, बुढ़ाना, जब हमने शुरुआत की थी, महां पर जब मैं था, महां पर लाइट भी नहीं थी, एक गंटे के लिए रात मे कभी आ गई, या एक महिने के बाद हलका सा मुझ दिखा के चली की, लाइट इस तरह होती थी, वोई लैंप में पढ़ना है, स्टार्ट किया, लैंप, तो छोटे से गाउं से आने के बावजूद, फिर दिल्ली, हमारे दिल्ली, मतलब छोड़ा साब, उससे बड़ा शेहर जोटे हमें ऐसा लगता था, पतनी क्या है, मतलब डर लगता था, मैं जब मुंबई में आया था, तो मैं पंद्रह दिन तो घर से बाहर ही नहीं निकला था, क्योंकि इतनी स्पीड देख रहा था हमें, कि इतनी स्पीड में तो हम चली नहीं पाएंगे, इस शहर के साथ शा जी नहीं जा सकते थे, कि बहुत सारे डर थे, वापस अगर चले गए, तो थेटर के जो मेरे दोस्त थे, वो बोलते, क्यों भाई, वापस आगे तुम भी, जैसे बहुत सारे लोग वापस आ रहे, तो तुम भी वापस आगे, चलो लग जाओ, ठेके, गाउं में इस लिए जाता था अपने, कि जो पहले ही बोलते थे, वो लोग के शकल तो देख ले, फिर हार के उनके सामने चला गया, तो क्या बोलेंगे, वो तो वही बोलेंगे, कि हमने तो पहले मना गया थे, कि मज जाओ, क्या सूरो शकल थो थोड़े यह थी तुमारे स्टार बनने की, साल बाद भी मिलेगी, उसके लिए भी मतलब तयार रहना चाहिए, सक्सिस की कोई डेट नहीं होती, कोई तारिख नहीं होती, कोई टार्गेट नहीं होता कि इतने ही दुनों में मिल जाएगी, इनसान का काम होता है, आईटी मुझे लगता है कि मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि लाइफ ना हमेशा अपने आपको लाइफ में पुश करते रहो, और पैशन के साथ, जिस भी आप काम में हो, जो भी आप काम कर रहे हैं, उसमें पैशन के साथ लगे रहना बहुत जरूर स्मिलनी शुरू होती है जैसे जब आप समंदर में देखते हैं समंदर देखते समंदर की जब गोता मारते नीचे जाते हैं तो आपको एक धीरे-धीरे बहुत कुछ दिखाये देना शुरू ऐसी आपका भी फिल्ड है कोई भी हर फिल्ड ऐसे ही होता है उसमें असी संभावना होती है इतनी possibilities होती है कि I think दुनिया का हर काम में इतनी possibilities तो सिर्फ अगर एक दर्जी है पेंट सीता है एक हजार तरीकी के पेंट सी सकता है अगर वो चाहे तो अगर उसने नहीं चाहा तो जो ट्रेंट चला रहा है वो इस हीता जाएगा थोग्न कि अगर उसने चाहा लिया कि मैं ऐसा कुछ मैं ऐसा कुछ करता हूँ तो एक हजार तरीकी के पेंट ऐसे हर फिल्ड में पॉसिबीटीश बह consistency होती है और एक perfection होता है, for example, जैसे हम लोग, हम लोग उने training इसलिए लिए कि perfection आजाए अपने काम में, जैसे एक मैंने example सुना था कि ये छोड़ी छोड़ी चीजे जो मैं बता रहा हूँ, ये चूकि मैंने बच्पन में सुनी थी, उन पे दिवा, उनी को अपनी life बना के आगे बढ़ सूरी होता है इन्सान के लिए, बताते हैं कि एक बहुत बड़े पता ने सच है जूट ये मुझे इतना जाद नहीं मालूम, बकुछ बहुत बड़े इंसान हो है, लेकिन वो पेहले मौची थे, जूता सीते थे, लेकिन जूता जहां से शीते थे ना, वहां से कभी फढ़त वो लेकिन उस काम में भी उनका उनका पैशन है तो इसी वजह से वो इतने पॉपुलर होते चले गए क्यार जूता फड़के लेकिन सिल्वाना वहीं जाके है क्योंकि आगर उन्हें सी दिया वहाँ पे जिंदेगी पर वहाँ से जूता नहीं फड़ेगा तो छुटी-छुटी चीजों में यह जो परफेक्शन पैशन यह सारी चीजों तो यह आपका आगे बढ़ाती है बहुत आगे ले जाती है लेकिन उसके वही है कुछ चीजों का होना वाकिए बहुत जरूरी होता है फिर एक्सपिरियंस आपका आपकी नॉलिज जिसे मेरा मानना है कि मैं कभी मैं सॉरी तो से बट मेरा खुद का मानना है कि मैं लग पर बिलीव नहीं करता हूँ सब्सक्राइब कि मेरे सामने आज 750 Canada मेरे सामने लगैजे कोई चीज नहीं हुई कि मैं लगैजे यहां तक कहुँच गया अज छो आप उनрахडे टेख रहे थे जा चैनल ऊपिंग मेशेर किली डिख रहे थे मैं लगै नि पहूंचा हूँ यहां पर मैंने उसके लिए मैनत की है मैंने उसके लिए knowledge इकठी की है मैंने उसके लिए training लिए है